Yes people, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत बढ़िया हूं। तो आप लोगों का कॉस्टिंग का पेपर हुआ और अभी तक मैं बताऊं तीन पेपर हो चुके हैं और अभी आपके पास लास्ट जो पेपर है दैट इज द टैक्सेशन। और मैं बता दूं ये वाला जो पेपर है वही आपका ग्रुप फर्स्ट निकलवाने वाला है, ये ध्यान रखना। तो अभी आपके पास में लास्ट जो वन एंड हाफ डेज बचा है सर, उसमें कैसे प्रिपेयर करें। तो सबसे पहले आज जब आप आए हो ना एग्जाम देके, तो एटलीस्ट आप जो ईजी ईजी टॉपिक है वो आज ही कंप्लीट कर दो। इजी इजी टॉपिक में कौन सा, जैसे हाउस प्रॉपर्टी है, फिर अदर सोर्सेज में गिफ्ट वाला पार्ट वगैरह है, क्लबिंग है, set up and carry forward है, तो ऐसे टॉपिक है ना आज ही आप कंप्लीट कर लो। कल फिर क्या करना, आप पीजीबीपी है वो मॉर्निंग में ले लेना, उसके बाद टीडीएस टीसीएस थोड़ा देख के चला जाना, रिटर्न फाइलिंग वाला टॉपिक है वो देख के जाना। और मैं बताऊं रिटर्न वाले फाइलिंग के जो टॉपिक है उससे चार मार्क का क्वेश्चन आने ही वाला है और वो फ्री का मार्क्स रहता है, तो एटलीस्ट आप देख के जाना उस चीज को। और मैं आपको यही बोलना चाहूंगा कि देखिए इसमें जो है ना, मैं आपके लिए सर मैराथन, आप बोल रहे होंगे कि सर मैराथन आप लेने वाले हो या नहीं, अभी मैं बताऊं मैंने मैराथन पहले ही लेके और पूरा अपलोड कर रखा है आप लोगों के लिए। बिकॉज क्या होता है ना मैराथन में अगर मान लो आपका कोई टॉपिक जो स्ट्रांग है वो आपको देखने की जरूरत नहीं है तो उसको आप मत देखिए। जो टॉपिक आपका स्ट्रांग नहीं है जिसका मैराथन आपको देखना है तो उसका मैराथन आप देख लीजिए। तो ये लिस्ट दे रखी है ca bhanwar borana चैनल पे, CA inter revision मई नवंबर 2023 वाला जो लिस्ट है उस पर आप क्लिक करेंगे और उसमें क्लिक करने के बाद आपको हर टॉपिक का रिवीजन Lecture दे रखा है। अगर आपको हर टॉपिक का रिवीजन Lecture देखना है तो आप हर टॉपिक का रिवीजन Lecture अलग अलग देख सकते हैं, बट इसमें थोड़ा स्पीड धीरे है और मैंने इसका स्पीड बढ़ा के और ये वाले मैराथन में डाल रखा है। यहां पे आपको जो दिखेगा that is CA inter marathon मई नवंबर 2023 वाला। तो जो CA inter marathon मई नवंबर 2023 जो आपको दिख रहा है ना, ये वाला, ये वाले Lecture में आपके जितने भी टॉपिक है उसको सबको कंबाइन करके और जो जो लगता था मुझे कि कॉन्सेप्ट आपके एग्जाम में आ सकता है उसको मैंने कवर करके डाला है। और उसमें मैंने आपको टाइम स्टैम्प भी दिया है जिससे आपको डायरेक्टली अगर उस सेक्शन पे जाना है, डायरेक्टली उस टॉपिक पे जाना है तो आप सीधा उस टॉपिक पे जा सकते हैं। तो आप अगर चाहे तो ये मैराथन देखें, बट मैं आपको वापस बोल रहा हूं, देखो अगर आपका बुक से पढ़ के हो जाता है ना तो उस पर्टिकुलर केस में मैराथन नहीं भी देखेंगे तो चलेगा। लेकिन जिस टॉपिक में आपको लगता है ज्यादा टाइम लग रहा है, जैसे रिटर्न फाइलिंग वाला टॉपिक है, अब रिटर्न फाइलिंग वाले टॉपिक में हो सकता है आप जब करने जाएंगे तो ज्यादा टाइम लगेगा, तो डायरेक्टली आप यहां पे देखोगे ना तो यहां पे आई थिंक मैंने उसको रिटर्न फाइलिंग वाला जो टॉपिक है वो बहुत ही कम टाइम में यहां पे करा रखा होगा, बहुत ही कम टाइम में मैंने यहां पे करा रखा है। तो सीधा आप यहां से देख सकते हैं जहां पे आपका ट्वेंटी मिनट्स में कंप्लीट हो जाएगा, तो वैसा आप कर सकते हैं। सो गाइज मैं आपको इतना ही बोलना चाहूंगा कि ये अभी लास्ट पेपर है और इस पेपर में आपको जो है वो एक्सेल करना है, आपको अच्छा करना है करके, ठीक है। तो चलिए उसके बाद में अगर आपको सुपर थर्टी में से किसी क्वेश्चन को रिवाइज करना है तो यहाँ पे मैंने दे रखा है सुपर थर्टी का part number one, part number two, part number three, part number four. एक और चीज समझना, लास्ट में आरटीपी भूल के मत जाना, आरटीपी देख के जाना। और मैं बताऊं मई वाला भी आरटीपी देख के जाना। मई वाले आरटीपी का तो मैंने यहाँ पे रिवीजन Lecture भी डाल रखा है, ये वाला ये वाला जो Lecture है वो मई वाले आरटीपी का Lecture है, तो एटलीस्ट मई वाला आरटीपी तो आपको देख के जाना, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है ना मई आरटीपी से एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं नवंबर वाले में, तो ऐसा हो जाता है। तो आरटीपी आप छोड़ के मत जाना। आरटीपी जो है वो मई नवंबर दोनों आरटीपी आप एक बार देख के जाएंगे और अच्छे से लिखना, बिंदास लिखना। एक बात बता दूं मैं आपको, अगर पेपर डिफिकल्ट आया ना तो सबके लिए डिफिकल्ट है, और अगर पेपर ईजी आया ना तो सबके लिए ईजी है, ये ध्यान रखना। और वो तीन घंटे में आपको ढंग से अपना दिमाग एकदम सही पे रख के और फिर आपको लिखना है। और ध्यान रखना, वहाँ बोलते टाइम, वहाँ लिखते टाइम अगर कहीं पे ऐसा बोला हुआ है कि आपको 115 BAC को इग्नोर नहीं करना है, कुछ भी नहीं लिखा हुआ, तो आपको 115 BAC भी आपको वहां पे देखना पड़ेगा क्या क्या 115 BAC से रिलेटेड, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि हो सकता है इस बार 115 BAC से रिलेटेड आपको जो है वो छोटा सा क्वेश्चन एक मिल सकता है, या फिर हो सकता है बड़े क्वेश्चन में ही पूछा जा सकता है कि 115 BAC अगर ऑल्टरनेटिव टैक्सेशन रिज्यूम लेते हैं तो क्या होगा, वैसा होगा, ठीक है। और जो पहला क्वेश्चन आएगा मोस्टली पीजीबीपी टोटल इनकम से रिलेटेड ही क्वेश्चन, टोटल इनकम का ही क्वेश्चन आएगा, 14 मार्क का क्वेश्चन आएगा। ध्यान रखना ज्यादा टाइम मत लगाना उसमें, मैक्सिमम 30 से 35 मिनट्स के अंदर अंदर उसको कंप्लीट करना है, उससे ज़्यादा टाइम आप स्पेंड उसमें मत करना। और सबसे ज़रूरी चीज़ मैं बता दूं आपको, एग्जाम में जब आप एग्जाम देने जाओगे ना तो डीटी के लिए लिखने के लिए नोटबुक अलग रहेगी, आईडीटी जीएसटी के लिए नोटबुक अलग रहेगी। तो ऐसा मत करना, क्योंकि हर एग्जाम के बाद कम से कम 10 बच्चे मुझे कॉल करते बोलते हैं हम तो एक ही बुक में लिख के आ गए, ऐसा नहीं है। ध्यान रखना, डीटी के लिए अलग नोटबुक मिलेगी, जीएसटी के लिए अलग नोटबुक मिलेगी और आपको अलग अलग नोटबुक में लिखना है, ठीक है। तो चलिए अब मेरे जो शेरो है वो एग्जाम में आप जाके और कितना क्या कुछ करके आते हो वो आपके ऊपर है। हमारा जो था हमने सब करवा के दे दिया, सब इतनी सारी मेहनत करवा के दी, क्लास में पढ़ा के दिया, क्वेश्चन करा के दिया। अब आपके ऊपर है कि आप इसको कैसे इतना अच्छे से एग्जाम में आप लिख पाते हैं। तो चलो, all the best for your examination. अच्छे से एग्जाम देना, अपने आप को थोड़ा कूल रखना और कूल रख के और फिर एग्जाम लिखना, ठीक है। Thanks a lot people, that's enough for today from my side.